Hello students, in today's video we will find out the value of cube root of 79,507 by the help of prime factorization method. ठीक है, तो आपका ये नंबर है, इसका हमें क्यूब रूट फाइंड आउट करना है Prime Factorization Method के थ्रू। ठीक है, 79507, ठीक है, इसके हम निकालेंगे सबसे पहले प्राइम फैक्टर्स, तभी तो प्राइम फैक्टर्स की मदद से हम क्यूब रूट फाइंड आउट करेंगे इस संख्या का। ठीक है, तो लाइक जैसे मैंने इसको वीडियो बनाने से पहले मैंने इसको ट्राई किया कि ये नंबर जो किस नंबर से कटेगा। ठीक है, तो कुछ देर बाद मुझे पता चलता है कि ये नंबर जो है एक प्राइम नंबर से कटेगा। वो नंबर क्या है, 43। ठीक है, वन एट फोर नाइन टाइम में जाएगा, फिर अगेन forty three, forty three time में चला जाएगा, फिर 43, फिर 1 टाइम में चला जाएगा। ठीक है, ये तो आए इसके प्राइम फैक्टर्स। ठीक है, अब मैं एक बात कहूँ आपसे कि अगर इन प्राइम फैक्टर्स को मैं अगेन मल्टीप्लाई कर दूँ आपस में, ठीक है, forty three into forty three into forty three, तो रिजल्ट आपको यही तो मिलेगा जिसका आपने प्राइम फैक्टर्स निकाला था। जी बिल्कुल मिलेगा। अगर आपको डाउट हो रहा हो तो प्लीज़ इसको अभी मल्टीप्लाई करके देख लो। ठीक है, तब तक मैं आगे समझाता हूँ। ठीक है, अब इसको एक लिखने का एक और ढंग है कि 3 बार मल्टीप्लाई किया, इससे अच्छा है इसके ऊपर क्यूब लगा दो, है ना, पावर 3 कर दो, 3 बार मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे forty three to the power three कर दो। ठीक है, अब हमें क्या निकालना है, क्यूब रूट। ठीक है, तो इसके लिए एक चीज़ है, इस पावर को हम दूसरी तरफ ट्रांसफ़र करेंगे यहाँ पर। ठीक है, इसके ऊपर आ जाएगी पावर, जब यहाँ पे 3 है, जब इधर जाएगी तो 1 बाई हो जाएगी, वन बाई थ्री हो जाएगी, और इधर क्या बचेगा, forty three to the power one, या फिर कुछ, कुछ तो मतलब एक तो बचेगी, अगर 0 लिख दोगे ना, यहाँ पे कुछ भी संख्या लिखी है यहाँ 0, तो यहाँ पे रिजल्ट 1 हो जाता है, तो यहाँ पे 1 पावर है। ठीक है, 0 नहीं है। ठीक है, अब इसको क्या लिखोगे आप, इसी को आप लिखोगे क्यूब रूट, इसी की तो वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी थी, और फाइनली आपका रिजल्ट भी 43 आ गया। ठीक है, होप सो आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।